नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्पागत है की तारीफ की गई थी दावा किया गया कि डॉनाल्ड ट्रम्प ने दुनिया में शांती स्थापित करने की काफी कोशिशे की फॉक्स न्यूस के मताबिक टाइबरिंग ने कहा कि डॉनाल्ड ट्रम्प ने दो देशों के बीच चली आ रही लंबी दुश्मनी को खत्म करवाया है जो किसी भी तरह के शांती पुरुसकार के लिए काफी है टाइबरिंग गेजडे नॉर्वे की संसत के चार टर्म के सदस्य रह चुके हैं और नाटो पारलियामेंट असेंबली में नॉर्वे के प्रतिनिधी मंडल के अध्यक्षता करते हैं उन्होंने यूएई और इसराइल के बीच बहतर संबंधों की स्थापना में महत्पूर्ण भूमिका निभाने के लिए ट्रंप को श्रे दिया उन्होंने ट्रंप के लिए अपने नामानकन पत्र में लिखा कि जैसा की उम्मीद है कि दूसरे मध्यपूर्वी देश भी संयुकतरव अमिरात के नक्षे कदम पर चलेंगे और यूए और इसराइल के बीच हुआ ये समझोता एक गेम चेंजर हो सकता है जो मध्यपूर्व को सहयोग और समरिधी के छेतर में बदल देगा बकॉल टाइबरिंग गेच्टे मुझे लगता है कि उन्होंने नोबेल शान्ती पूरुसकार के लिए नामित दूसरों की तुला में राष्टियों के बीच शान्ती बनाने की ज्यादा से ज्यादा कोशिश की है मीडिया से बाचीत में टरंप की योग्यता पर चर्चा करते वे उन्होंने मध्य पूर्व से बड़ी संख्या में अमेरिकी सैनिकों को वापस लेने के लिए ट्रम्प की सरहना की है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया के साथ